नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज के इस एपिसोड में Jaiprakash power venture limited stock को डिस्कस करेंगे। JP stock past one year के ट्रेंड 72 परसेंट के तो दिख रहे हैं, लेकिन इस स्टॉक ने जो फरवरी में हाई लगाया 24 के आसपास का, उसके बाद देखेंगे ये हाई 24 का फरवरी में लगा और उसके बाद से वन साइडेड ट्रेंड में है। अब इंपॉर्टेंट है कि मिनिमम ये कंसोलिडेशन को भी जब तक ब्रेकआउट नहीं करे हम बड़ा ट्रेंड एक्सपेक्ट नहीं करेंगे। तो एपिसोड में आगे बढ़ने से पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन करें, वीडियो पसंद आए तो दोस्तों में जरूर शेयर करेंगे। वैसे तो निफ्टी देखेंगे तो ऑल टाइम हाई के आसपास है, अगर वन ईयर के ट्रेंड भी देखें तो ऑल टाइम हाई के आसपास निफ्टी दिख रहा है। बैंक निफ्टी देखेंगे तो ऑल टाइम हाई के आसपास, वन ईयर के रिटर्न देखेंगे तो 12 परसेंट के आसपास का है। लेकिन जयप्रकाश पावर 72 परसेंट के वन ईयर के रिटर्न तो दिए, लेकिन जो फरवरी में हाई बना था उसके बाद वन साइडेड डाउन ट्रेंड दिख रहा है। ठीक है, वॉल्यूम ओनली 1.21 करोड़ का, जो बहुत कम वॉल्यूम है, जो बहुत नॉमिनल वॉल्यूम है। यहाँ देखेंगे कम से कम 5 करोड़ के ऊपर का वॉल्यूम हो तो एक बड़ा ट्रेंड रिवर्सल माना जाएगा, जबकि कंसोलिडेट वॉल्यूम है। रिसेंट की डिलीवरी ठीक है, यहाँ देखेंगे 50, 60, 70 परसेंट तक की, लेकिन टेक्निकल ट्रेंड अंडर परफॉर्म है और ऐसे में पावर सेक्टर जो है वो कंसोलिडेट फॉर्म में दिख रहा है। लेकिन ये जो चार जून वाला जो कैंडल है, जब काउंटिंग वाला दिन था, इस जोन को जब तक ब्रेकआउट नहीं करे बड़ा ट्रेंड एक्सपेक्ट नहीं करेंगे। jp power को देखें तो जैसा कि हमने कहा कि फरवरी के बाद से ही अंडर परफॉर्म है और ये एक रेंज है, तो मिनिमम ये रेंज भी तो टूटना चाहिए 21 का। जब तक ये 21 नहीं तोड़ रहा है मुझे लगता है इग्नोर करो और बड़ा ट्रेंड एक्सपेक्ट करने से।